आज कहानी ऐसे लोकसभा की जहां पर पहले ब्राह्मणों ने राज किया, उसके बाद उस सीट को सुरक्षित कर दिया गया और सुरक्षित होने के बाद अब नीतीश तेजस्वी में ताना-तानी चल रही है कि कौन अपना प्रत्याशी वहां पर उतारेगा, किसका प्रत्याशी वहां पर भाजपा के प्रत्याशी से लड़ने जाएगा। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं कि भाजपा का ही प्रत्याशी, क्योंकि भाजपा अपने उम्मीदवार को तैयार लेकर बैठी है कि आ जाओ मैदान में, एक एक हाथ कर लेते हैं, आर पार की स्थिति है। और नीतीश तेजस्वी अभी भी कंफ्यूज हैं, अभी भी ताना तानी आपस में कर रहे हैं कि कौन अपना प्रत्याशी उतारेगा वहां पर। आज हम gopalganj लोकसभा की चर्चा करेंगे, क्या वहां पर थोड़ा सा उसका इतिहास आपको बताएंगे और उसके बाद फिर बताएंगे कि 2024 की लड़ाई में कौन-कौन है। लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप Janta Junction पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब गोपालगंज के बारे में जानते हैं, थोड़ा सा उसके इतिहास के बारे में चर्चा करेंगे, ज्यादा पुराना इतिहास नहीं खंगालेंगे। 1991 से बात करेंगे। 1991 में अब्दुल गफूर करके एक सांसद बने जो कि जनता दल से, फिर लाल बाबू प्रसाद यादव वहां से सांसद बने जनता दल से। फिर उन्नीस सौ अंठानवे में जब उपचुनाव होता है, केंद्र की सत्ता पलट जाती है और उपचुनाव होता है, तो अब्दुल गफूर फिर से वहां पर जीत कर आते हैं। और उसके बाद फिर 1999 में जब चुनाव होता है तो रघुनाथ झा वहां से सांसद बनते हैं। फिर 2004 में साधु यादव जो कि लालू प्रसाद यादव के साले हैं, वो वहां से चुनाव जीतते हैं। उनका आप कह सकते हैं कि गृह क्षेत्र भी है वो, लालू प्रसाद यादव का भी वो गृह जिला है और उनके साले जो हैं 2004 में वहां से सांसद बनते हैं। और उसके बाद फिर वहां पर जेडीयू की एंट्री होती है, पूर्णमासी, पूर्णमासी जो राम है वो वहां से जेडीयू से जीतते हैं, वही सीट को सुरक्षित कर दिया जाता है। और उसके बाद फिर 2014 में जनक राम भाजपा से वहां पर चुनाव जीतते हैं। और फिर अभी हाल में वहां पर आलोक कुमार सुमन जो कि जेडीयू से वर्तमान के वहां के सांसद हैं, ये उनकी तस्वीर है, ये वहां पर अभी सांसद हैं और सत्ता को चला रहे हैं। लेकिन अब हम आपको बताएंगे कि 2014 में कौन-कौन था लड़ाई में, उन्हें कितना वोट मिला था और 2019 में आलोक कुमार सुमन के विरोध में यानी सामने कौन उम्मीदवार था, उनको कितना वोट मिला था। 2014 की चर्चा करेंगे। 2014 में जनक राम को 4,78,773 वोट मिला था, भाजपा से ज-, थे जनक राम। और उसके बाद कांग्रेस प्रत्याशी थी डॉक्टर ज्योति भारती, डॉक्टर ज्योति भारती को वोट मिला था एक लाख इक्यानवे हजार आठ सौ सैंतीस ये डॉक्टर ज्योति भारती को वोट मिला था। जो हार का मार्जिन था वो था दो लाख छिहत्तर हजार नौ सौ छत्तीस वोट, यानी दो लाख छिहत्तर हजार नौ सौ छत्तीस वोटों से जनक राम जो है वो चुनाव जीत गए थे। उसके बाद 2019 की चर्चा कर लेते हैं। 2019 में जब NDA की सरकार थी, जेडीयू NDA में शामिल हुआ, भाजपा जनक राम को कहता है कि आप बैठ जाइए, हम वहां पर जेडीयू को वो सीट जो है वो देने जा रहे हैं। जेडीयू वहां से अपना प्रत्याशी उतारता है। जनक राम अपने सीने पर पत्थर रख कर कहते हैं कि ठीक है, आप जैसा कहें वैसा ही रहेगा, क्योंकि सिटिंग सीट रहता है भाजपा का, और भाजपा ये सीट जेडीयू को दे देती है और जेडीयू फिर वहां से आलोक कुमार सुमन को प्रत्याशी बनाता है। आलोक कुमार सुमन के सामने राजद के प्रत्याशी सुरेंद्र राम रहते हैं और सुरेंद्र राम, अब अब बता देते हैं आपको कि आलोक कुमार सुमन को कितना वोट मिला। आलोक कुमार सुमन को पांच लाख अड़सठ हजार एक सौ पचास वोट मिला। वहीं सुरेंद्र राम को मिला दो लाख इक्यासी हजार सात सौ सोलह वोट। हार का मार्जिन आप जब सुनिएगा तो आप भी सोच में पड़ जाइएगा। हार का मार्जिन जो है वो है दो लाख छिहत्तर हजार चार सौ चौंतीस। अब हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं, तो पिछला 2014 का हार का मार्जिन देख लीजिए आप, दो लाख छिहत्तर हजार नौ सौ छत्तीस और 2019 का हार का मार्जिन दो लाख छिहत्तर हजार चार सौ चौंतीस, मतलब 500 का इधर उधर रहता है, लेकिन हार का मार्जिन लगभग 3 लाख ही रहता है। और उसके बाद अब चर्चा करेंगे कि 2024 में लड़ाई में कौन-कौन है। हम क्यों ऐसा कह रहे हैं कि नीतीश तेजस्वी में मारामारी चल रही है, हम क्यों ऐसा कह रहे हैं कि भाजपा अपने उम्मीदवार को तैयार लेकर बैठी है कि आ जाओ मैदान में कर लेते हैं दो दो हाथ। हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, अब आपको समझ में आएगा। अब हम आपको विस्तार से समझाते हैं 2024 की लड़ाई में कौन-कौन है। सबसे पहला नाम जिसका है 2024 की लड़ाई में NDA के तरफ से, उनका नाम है जनक राम। ये जनक राम है जो कि वहां से सांसद थे। ये लड़ाई में है NDA के तरफ से, भाजपा के तरफ से जनक राम को उम्मीदवार बनाया जाएगा। और उसके बाद अब हम क्यों कह रहे हैं कि मारामारी चल रही, ये अब समझ में आपको आएगा। इंडिया जो गठबंधन बना है उसके तरफ से सुरेंद्र राम जो कि राजद की तरफ से चुनाव लड़ चुके हैं, ये उनकी तस्वीर है। ये भी इस बार मैदान में उतरने वाले हैं और कह रहे हैं कि gopalganj लोकसभा से हम इस बार चुनाव जीत कर दिखाएंगे। वहीं दूसरी तरफ जो कि जेडीयू के प्रत्याशी हैं आलोक कुमार सुमन, वो कह रहे हैं कि ये तो सिटिंग सीट है, ये तो मैं छोड़ने वाला हूं ही नहीं, तो आप कैसे उतरिएगा। और सुरेंद्र राम कह रहे हैं कि आपका रिप्लेसमेंट जो है वो मेरे से हो जाएगा, हम आ जाएंगे। उसके बाद अनिल राम नाम के प्रत्याशी भी इस मैदान में है, ये भी महागठबंधन के सदस्य हैं, ये भी कह रहे हैं कि हम भी मैदान में हैं। उसके बाद माले के प्रत्याशी वो भी कह रहे हैं कि हम भी मैदान में हैं, हम भी उतरेंगे। अभी नीतीश तेजस्वी में बात हो ही रहा था कि माले के भी एक प्रत्याशी आकर मैदान में खड़े हो जाते हैं, कहते हैं कि हम भी मैदान में हैं। और अब देखने वाली बात है कि नीतीश कुमार क्या अपनी सिटिंग सीट जो है वो छोड़ेंगे? ऐसे भी उनके 16 सांसद हैं और उन्हें 15 टिकट मिलेगा और 15 में से वो बहुत सारे नए प्रत्याशी की एंट्री कराएंगे और बहुत जगह पर उनका टिकट कटेगा भी, बहुत ऐसा क्षेत्र होगा। और ऐसे भी अगर देखा जाए तो सिवान और गोपालगंज ये दोनों पर जेडीयू का दबदबा है। वहीं अगर बात करें महाराजगंज और छपरा तो भाजपा का दबदबा है। अब देखने वाली बात यह है कि सिवान और गोपालगंज में से जेडीयू राजद को कौन सा सीट देता है। सिवान भी मारामारी चल रही है, जेडीयू सिटिंग सीट छोड़ने को तैयार नहीं है और गोपालगंज में भी जेडीयू छो-, सिटिंग सीट छोड़ने को तैयार नहीं है। अब देखते हैं क्या होगा, लेकिन हमने आपको तो ये बता दिया कि लड़ाई में कौन-कौन है। लड़ाई में आपको NDA के तरफ से जनक राम है, महागठबंधन के तरफ से सुरेंद्र राम है, अनिल राम है और आलोक कुमार सुमन जो मौजूदा सांसद हैं वो भी लड़ाई में है। वो कह रहे हैं कि हम क्यों सिटिंग सीट छोड़ें, हम यहाँ के वर्तमान के सांसद हैं और 2024 में हम लड़ाई लड़ेंगे। देखते हैं क्या होगा 2024 में। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहें Janta Junction.